और देखिए तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं, कांग्रेस के सांसद राहुल गांधी इस वक्त sharad yadav को श्रद्धांजलि देने के लिए पहुंचे हुए हैं, उनके अंतिम दर्शनों के लिए पहुंचे हुए हैं। दिल्ली वाले घर पर जाकर श्रद्धांजलि दी है, परिवार वालों को ढांढस बंधाया है। इस दुख की घड़ी में उनके बीच जाकर परिवार वालों से मुलाकात की है। यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, पुष्प अर्पित करके श्रद्धांजलि दी है कांग्रेस के सांसद राहुल गांधी ने। राहुल गांधी को देखकर sharad yadav की बेटी फफक फफक कर किस तरह से रो पड़ी और इसके बाद उन्हें ढांढस बंधाया राहुल गांधी ने। इस वक्त हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं। पैतृक गांव में कल आपको बता दें कि sharad yadav का अंतिम संस्कार होगा और इससे पहले आज दिल्ली स्थित जो उनका आवास है वहां पर उनका पार्थिव शरीर अंतिम दर्शनों के लिए रखा गया है। पिछहत्तर साल की उम्र में sharad yadav का निधन हुआ और इसके बाद राजनीतिक गलियारे में शोक की लहर। ये इस वक्त हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं sharad yadav का दिल्ली स्थित जो आवास है जहां पर उनका पार्थिव शरीर अंतिम दर्शनों के लिए रखा गया है। जेडीयू के पूर्व अध्यक्ष sharad yadav जो कि अब हमारे बीच नहीं रहे, अब अंतिम दर्शनों के लिए कांग्रेस के सांसद राहुल गांधी पहुंचे हैं, श्रद्धांजलि दी और परिवार वालों को ढांढस बधाया है। और देखिए तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं, कांग्रेस के सांसद राहुल गांधी इस वक्त sharad yadav को श्रद्धांजलि देने के लिए पहुंचे हुए हैं, उनके अंतिम दर्शनों के लिए पहुंचे हुए हैं। दिल्ली वाले घर पर जाकर श्रद्धांजलि दी है, परिवार वालों को ढांढस बंधाया है। इस दुख की घड़ी में उनके बीच जाकर परिवार वालों से मुलाकात की है। यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, पुष्प अर्पित करके श्रद्धांजलि दी है कांग्रेस के सांसद राहुल गांधी ने। राहुल गांधी को देखकर sharad yadav की बेटी फफक फफक कर किस तरह से रो पड़ी और इसके बाद उन्हें ढांढस बंधाया राहुल गांधी ने। इस वक्त हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं। पैतृक गांव में कल आपको बता दें कि sharad yadav का अंतिम संस्कार होगा और इससे पहले आज दिल्ली स्थित जो उनका आवास है वहां पर उनका पार्थिव शरीर अंतिम दर्शनों के लिए रखा गया है। पिछहत्तर साल की उम्र में sharad yadav का निधन हुआ और इसके बाद राजनीतिक गलियारे में शोक की लहर। ये इस वक्त हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं sharad yadav का दिल्ली स्थित जो आवास है जहां पर उनका पार्थिव शरीर अंतिम दर्शनों के लिए रखा गया है। जेडीयू के पूर्व अध्यक्ष sharad yadav जो कि अब हमारे बीच नहीं रहे, अब अंतिम दर्शनों के लिए कांग्रेस के सांसद राहुल गांधी पहुंचे हैं, श्रद्धांजलि दी और परिवार वालों को ढांढस बधाया है।